दोस्तों, अगर आपको एडवेंचर मूवी देखना पसंद है, खास तौर से जिसमें जानवरों को भी दिखाया गया हो, तो आज मैं आपको ऐसी ही जबरदस्त फिल्म के बारे में बताने वाला हूं। इस फिल्म की कहानी क्या है, इसकी लोकेशन कैसी है और सबसे बड़ी बात फिल्म में इफेक्ट कैसे हैं, तो आप देखते रहिए BollywoodAngle चैनल को। दोस्तों, इस फिल्म में इंसान की खुरापात की वजह से तीन जानवरों में हैरत अंगेज बदलाव आ जाते हैं, जिसमें एक गोरिल्ला होता है जो बातों को इशारों में कर सकता है, दूसरा एक मगरमच्छ है जो चारों ओर तबाही मचा देता है और तीसरा है एक भेड़िया जो लंबी लंबी छलांग लगाकर हेलीकॉप्टर को भी अपने जबड़े में पकड़कर तोड़ देता है। और इस भेड़िए ने पूरे शहर में अफरा तफरी मचा रखी है। फिल्म में खास तौर से आपको तीन से चार लोग ही दिखाई देंगे, क्योंकि ये फिल्म जानवरों को टारगेट करती है, ना कि लोगों को। दोस्तों, मेरी कोशिश ये है कि जितनी भी बेहतरीन फिल्में हैं उन सब की समरी या कहानी मैं आपके सामने लेकर के आऊं, ताकि कोई भी शानदार फिल्म आपसे मिस ना हो जाए, फिर चाहे वो फिल्म हॉलीवुड की हो या फिर बॉलीवुड की। इसलिए आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस फिल्म को हमें क्यों देखना चाहिए, क्योंकि इस फिल्म में ये देखना काफी दिलचस्प है कि फिल्म में इन जानवरों से लोगों को कैसे बचाया जाता है और इन जानवरों को मारा कैसे जाता है। यही चीज फिल्म में देखने लायक है और इन सब के बारे में जानने के लिए ये फिल्म देखना जरूरी है। फिल्म देखने के बाद आपको एक नया अनुभव मिलने वाला है। दोस्तों, अगर बात करें कि फिल्म में लोकेशन कैसी है, फिल्म में लोकेशन काफी बढ़िया है। फिल्म में आपको जंगल से लेकर शहर तक की सैर कराई जाएगी, ताकि आप ये ना कह सके यार मजा नहीं आया। और इस फिल्म में साइंस का तड़का भी लगाया गया है, क्योंकि हॉलीवुड वाले किसी भी बात को हवा में नहीं करते, बकाया वो प्रूफ करते हैं कि ऐसा हो सकता है और ये जानवर इतने खतरनाक कैसे हो गए, ये भी आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों, इस फिल्म का मैं आपको नाम बता देता हूँ। इस फिल्म का नाम है रैम्पेज। इस फिल्म में मुझे ये चीज बहुत ही बढ़िया लगी कि जो इस फिल्म का हीरो है वो इस जानवर की सभी बातों को समझता है और इतना ही नहीं, वो जानवर भी इशारों में बात कर लेता है। फिल्म में ये एक कमाल की चीज दिखाई देती है। इस फिल्म का जो टोटल समय है वो करीब पौने दो घंटे का है, क्योंकि इनकी फिल्मों में गाने ना के बराबर ही होते हैं, इसलिए पौने दो घंटे भी बहुत हैं। वैसे भी फिल्म का समय ज्यादा लंबा करने से लोग बोर भी होने लगते हैं और आज के दौर में किसी के पास इतना समय नहीं होता। पर इस फिल्म को देखकर आप यही कहने वाले हैं कि इसका अगला भाग कब आएगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस फिल्म के निचोड़ की। फिल्म के ग्राफिक्स और इफेक्ट बेहद ही कमाल के हैं। फिल्म में गोरिल्ला वाले जितने भी सीन दिखाए गए हैं वो सभी लाजवाब हैं और ऊपर से इसका सफेद रंग आपको अपनी ओर ज्यादा आकर्षित करता है। फिल्म में लोगों की बात करें तो सभी लोगों का काम बहुत ही बढ़िया है, लेकिन इस फिल्म में जो जानवर दिखाए गए हैं वो बहुत ही बढ़िया तरीके से दिखाए गए हैं और मुझे सबसे ज्यादा गोरिल्ला पसंद आया। ऐसा इसलिए शायद क्योंकि वो फिल्म में पॉजिटिव रोल में है। अब दोस्तों बता देता हूँ कि ये फिल्म मुझे कैसी लगी। दोस्तों, मेरे हिसाब से ये फिल्म एवरेज है, यानी मूवी देखने लायक है, आपको निराश तो बिल्कुल भी नहीं करेगी। तो आपने इस फिल्म के बारे में तो जान लिया, लेकिन ऐसी ही और बेहतरीन फिल्में हैं जैसे कि स्कल आइलैंड, दूसरा है Jack the Giant Slayer और तीसरी बेहतरीन फिल्म का नाम है हॉबिट। दोस्तों, अगर आप इनमें से किसी भी फिल्म की समरी देखना चाहते हैं तो फटाफट चैनल पर विजिट कीजिए और देखिए कि आपने अब तक कितनी ही शानदार फिल्मों को मिस कर दिया है जिन्हें आपको पहले ही देख लेना चाहिए था। खैर, अब कोई झंझट नहीं, क्योंकि याद दिलाने के लिए मैं जो बैठा हूँ। तो दोस्तों, मैं मिलूंगा आपसे किसी और बेहतरीन फिल्म की कहानी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।